GENERAL PRINCIPLES GOVERNING LEVY OF STAMP DUTY। देखो इनकम टैक्स में भी ये वर्ड आता है लेवी, तो एक तो मतलब लेवी भी वर्ड चल रहा है तो ये पक्का क्या है भाई, ये टैक्सेशन law है। हाँ, अभी इसमें तुम्हें की पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ, कुछ बातें अभी समझ में आएँगी, कुछ बातें अभी समझ में नहीं आएँगी, चैप्टर खत्म होते होते तो समझ में आ जाएँगी। तो चलिए लाइन बाय लाइन शुरू करें। चलो जनरल, सबसे पहले बताइए स्टैम्प ड्यूटी किसके ऊपर लगता है? इंस्ट्रूमेंट। तुमसे कोई पूछे, इधर देखो इधर देखो, तुमसे कोई पूछे इंस्ट्रूमेंट पे लगता है स्टैम्प ड्यूटी या ट्रांजैक्शन पे? इंस्ट्रूमेंट पे लगता है, ना कि ट्रांजैक्शन पे। पहला पॉइंट पढ़ो लाइन बाय लाइन, ये लिखा हुआ है। अरे ये सब एग्जाम में घुमा फिरा क्वेश्चन पूछेगा। देखिए इंस्ट्रूमेंट और ट्रांजैक्शन सुनने में एक जैसा लगता है, लेकिन आपको वर्ड, आपको कौन वर्ड इंपॉर्टेंट लगना चाहिए? Instrument. Every instrument is liable to stamp duty, रटवा रटवा दिया तुम लोग को। हाँ, इंस्ट्रूमेंट क्या होता है अभी मैं फिर से एक बार बताऊँगा। आइए अगला। अच्छा सेकंड मैं तुमसे पूछता हूँ, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, इधर देखो इधर देखो इधर देखो, शांति से देखो। एक बात बताइए, देखिए इधर, मान लो एक आदमी ने स्टैम्प पेपर उठाया, ठीक है, उस पर एक इंस्ट्रूमेंट लिखा। इंस्ट्रूमेंट का जो लैंग्वेज है, इंस्ट्रूमेंट का जो लैंग्वेज है, language, subject matter, language, objective, ये दिखा रहा है जैसे ये सेल है। क्या है? सेल है। क्लियर है जी? क्लियर है मैडम? ठीक है। लेकिन स्टैम्प ड्यूटी बचाने के लिए इन लोगों ने चालाकी क्या किया, ऊपर ले, हम ना पावर ऑफ अटर्नी बना रहे हैं। तो तुमने टाइटल जो दिया, जो तुमने इंस्ट्रूमेंट का क्या दिया, टाइटल जो दिया, वो इंपॉर्टेंट होगा या सब्जेक्ट मैटर इंपॉर्टेंट होगा? क्योंकि हो सकता है पावर ऑफ अटर्नी का स्टैम्प ड्यूटी का रेट कम हो और सेल डीड का स्टैम्प ड्यूटी का रेट ज्यादा हो, तो लोग चालाकी करते हैं, टाइटल कुछ और लिख देते हैं लेकिन सब्जेक्ट मैटर कुछ और है। तो आप बताइए स्टैम्प ड्यूटी जो लगेगा क्या सोच के लगेगा, टाइटल को देख के लगेगा या सब्जेक्ट मैटर को देख के लगेगा? कितने लोगों को लग रहा है सब्जेक्ट मैटर को देख के? टाइटल इंपॉर्टेंट नहीं है। तो चलो एक काम करो, तुम सेकेंड पॉइंट पर जाओ। नोमेनक्लेचर का मतलब नाम लिख लो। नोमेनक्लेचर का मतलब लड़कियों को लग रहा है क्लचर, बाल में लगाने वाला क्लचर या नोमेनक्लेचर, क्या होता है नोमेनक्लेचर का मतलब? नाम, लिखो नाम। तो जो तुम नाम दोगे वो इंपॉर्टेंट है या काम इंपॉर्टेंट है? काम कहां से पता चलेगा? लैंग्वेज से।
तो याद रखना, तुम चालाकी नहीं कर सकते सरकार से, समझे? वो क्या चेक करेगा? सब्जेक्ट मैटर। सब्जेक्ट मैटर किससे पता चलेगा? लैंग्वेज से। नाम आप कुछ भी दीजिए उससे फर्क पड़ता नहीं, क्योंकि नाम तो आप हमेशा सस्ता दोगे, नाम तो आप हमेशा सस्ता ही दोगे ना। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? आगे बढ़े। ये सब बड़ी बड़ी चीजें हैं जो आप पढ़ रहे हो, ये बहुत कम लोगों को पता होता है। चलिए थर्ड नंबर। हम्म, अच्छा एक बात बताओ, आपने सेल डीड बनाया तो सेल डीड में जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही होगी वो प्रॉपर्टी का वैल्यू के हिसाब से स्टैम्प ड्यूटी लगेगा। अगर प्रॉपर्टी की वैल्यू एक करोड़ है तो एक करोड़ रुपए स्टैम्प ड्यूटी लगेगा। अगर प्रॉपर्टी की वैल्यू बीस लाख है तो बीस लाख रुपए पे क्या लगेगा? स्टैम्प ड्यूटी लगेगा। तो मैं ये बोल रहा हूँ वैल्यू किस तारीख का लोगे, तो वैल्यू उस डेट का लेंगे जिस दिन इंस्ट्रूमेंट क्या हुआ है, एग्जीक्यूट हुआ है। हो सकता है आगे जाके बढ़ जाए, हो सकता है कि आगे जाके बढ़ जाए, तो आगे जाके बढ़ जाए उससे हमें मतलब नहीं है। तो बताइए वैल्यू किस दिन का उठाओगे? बोल ही नहीं रहा कोई। सर जिस दिन एग्जीक्यूशन हुआ है, जिस दिन क्या हुआ है, एग्जीक्यूशन हुआ है, उसी दिन का हम वैल्यू उठाएँगे। क्योंकि देखिए प्रॉपर्टी का रेट तो बढ़ता घटता रहता है ना, आपको उससे क्या मतलब है। जिस दिन एग्जीक्यूट हुआ उस दिन क्या वैल्यू दिखा रहे हैं आप, उसी वैल्यू के हिसाब से स्टैम्प ड्यूटी लगता है। याद रहेगा। आगे बढ़े, नंबर चार पढ़ो। दो चीज है, पेनल्टी का पेमेंट और ड्यूटी का पेमेंट, दोनों का अलग-अलग कहानी है। अच्छा पहले टिक लगाओ, टिक लगाओ ऐसे, ड्यूटी एंड पेनल्टी। अच्छा नहीं है, बहुत बुक में नहीं होगा ना, अच्छा मिलेगा मिलेगा, चिंता मत करो, मिलेगा। टिक मारो, किसमें मारना है? ड्यूटी एंड पेनल्टी पे टिक मारो, मार दिया, गोल गोल बॉक्स बना दिया ऐसे जी। अब मैं तुमसे पूछता हूं कि ड्यूटी पेमेंट करना है, ड्यूटी पेमेंट मतलब नॉर्मल पेमेंट, नॉर्मल पेमेंट का कौन सा डेट उठाओगे भाई? तो डेट ऑफ एग्जीक्यूशन के दिन जो law चल रहा है उसी law के अनुसार आप क्या पे करेंगे, आप ड्यूटी। जैसे सुनो, जिस दिन एग्जीक्यूट हुआ उस दिन रेट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी छह परसेंट है, तो छह परसेंट। क्लियर है जी। अच्छा पेनल्टी का कौन सा डेट लोगे, जिस दिन एग्जीक्यूट हुआ उसका या आगे का कोई डेट होगा? पढ़ो तो पेनल्टी के लिए अलग कहानी है, पेनल्टी के लिए अलग कहानी है। ये किसके लिए था? स्टैम्प ड्यूटी के लिए। किसके लिए था? स्टैम्प ड्यूटी। तो स्टैम्प ड्यूटी का रेट किस दिन से पता करेंगे? जिस दिन डेट ऑफ एग्जीक्यूशन है। लेकिन अगर पेनल्टी की बात आ गई तो, पेनल्टी देने की बात आ गई तो, तो बताइए कौन दिन का उठाओगे? At the time of presentation of document in evidence.
मतलब जिस दिन डॉक्यूमेंट आप प्रेजेंट करेंगे इन एविडेंस की सर यही डॉक्यूमेंट है जिसके ऊपर हमें पेनल्टी भरना है, उस डेट के दिन जो रेट चल रहा होगा उस रेट के अनुसार पेनल्टी पे होगा। एग्जाम्पल दे देता हूं, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है जी। आइए इधर देखो, date of execution, date of execution मालूम चला क्रांतिकारी दिन फोर्टीन फरवरी, चौदह फरवरी का ऐतिहासिक दिन है, बैगन टांग day, Valentine day. Rate of stamp duty क्या था, मतलब law, law में हम क्या चेक करते हैं, rate of stamp duty. Rate चल रहा था छः परसेंट, रेट क्या चल रहा था छः परसेंट, तो तुम्हें स्टैम्प ड्यूटी छः परसेंट पे करना चाहिए था, पर तुमने सिर्फ पाँच परसेंट पे किया, एक परसेंट बचा के तुम अपना गिफ्ट विफ्ट दे दिए होगे उस दिन, बैगन टांग दे था ना, ठीक है। तो आज तो तुम वैलेंटाइन डे बना लिए, फिर सरकार तुम्हारे साथ बनाएगा वैलेंटाइन डे बाद में, जब उसको पता चलेगा कि तुमने क्या किया है, फुल पेमेंट किया है या अंडर पेमेंट किया है, अंडर पेमेंट किया है। अच्छा, अंडर पेमेंट जो किया है, एक परसेंट कम किया है, सब एक परसेंट ही लेगा या पेनल्टी के साथ लेगा? ठीक है, पता होता चला इस चैप्टर के अंदर, इस एक्ट के अंदर जो अथॉरिटी उसका नाम कलेक्टर ऑफ स्टैम्प है। क्या नाम है? Collector of stamp. Collector of stamp को पता चला, उसने तुम्हें नोटिस भेजा, तुम्हें समन भेजा गया, तुम्हें बुलाया गया। जो बुलाया बुलाया गया वो बुलाया गया, हम्म, कोई डेट ले लो पाँच छः महीना आगे का है, दो अक्टूबर बंद है, हम्म, चलो ऐतिहासिक दिन लेता हूँ, फिफ्टींथ जून, इस दिन किसी का बर्थडे है, कहा जो आदमी लिख रहा है उसी का बर्थडे है। अच्छा आज बर्थडे का लास्ट, मतलब ये बर्थ मंथ का आज लास्ट है क्या? तीस जून है क्या आज? तीस जून है। तो पार्टी मैंने बोला ना जुलाई में देने वाला हूँ, थर्टी बोला नहीं, कुछ मुझे सुनाई पार्टी पार्टी सुनाई दिया, देखो पीछे पार्टी बोला है लोगों ने, कुछ लोग थर्टी थर्टी बोलते बोलते पार्टी पार्टी भी बोल दिया चुपचाप, सुनने में तो जैसा ही लगता है। तो मान लीजिए पंद्रह जून को पकड़े गए तुम, अब तुम्हें पेनल्टी देना है, अब तुम्हें क्या देना है? पेनल्टी। लेकिन उस दिन जो law में रेट लिखा गया वो बढ़ गया था, वो हो गया था नौ परसेंट। तो आप मुझे बताइए अब जो पेनल्टी जमा करोगे वो नौ परसेंट के हिसाब से कि छः परसेंट के हिसाब से? तो पेनल्टी का रेट कब आएगा? बाद का, और स्टैम्प ड्यूटी का रेट डेट ऑफ एग्जीक्यूशन का। क्लियर है जी? ये याद रहेगा तुम लोग को? चलो, अगर इन्होंने बहुत घुसा के अंदर टफ क्वेश्चन पूछा तो ये सब पूछेगा, वैसे इतना टफ ये पूछते नहीं है, तो इतना टफ पूछते नहीं तो पढ़ा क्यों रहे हैं आप? पूछ भी सकते हैं। नंबर पांच, अच्छा एक बात बताओ, तुम बार बार बोल रहे हो सर law law law, तो law का मतलब क्या? रेट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी चाहिए ना तुम्हें, बोल ही नहीं रहा कोई। रेट मिलेगा शेड्यूल में। तुम लोगों को बचपन से पढ़ाता आ रहा हूं कि जितने भी लिस्ट विस्ट होते हैं वो कहाँ मिलते हैं? शेड्यूल में मिलते हैं ना। तो एक बात बताइए, मान लो कि इंडियन स्टैम्प एक्ट है, उसमें लिखा मैंने था दस इंस्ट्रूमेंट, हो सकता है दस से बीस हो, पच्चीस हो, तो पच्चीसों का नाम आ गया रेट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी।
तो एक लिस्ट बन गया ना, और लिस्ट हमेशा एक्ट के बीच में नहीं दिया जाता है, कहाँ दिया जाता है? लास्ट में। तो क्या INDIAN STAMP ACT के अंदर भी शेड्यूल होगा? अरे बोलो, उसी शेड्यूल में आपको मिलेगा रेट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी। तुम लोग को शेड्यूल दिखाऊं INDIAN STAMP ACT का, देखना चाहोगे? चलो आप दिखाते रहिए, मुझे पसंद आता है हम लोग को। ये देखो अभी ये कहाँ में लगा रंग बिरंगा कुछ मिलेगा, ये तो ब्लैक एंड व्हाइट मिल गया। देखिए schedule first stamp duty on instrument. आइए इधर देखो, यहाँ इंस्ट्रूमेंट का नाम है और इधर क्या है, रेट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी। अब देखिए जैसे एक्नॉलेजमेंट है तो एक आना, आना नहीं समझते हो तुम लोग, नहीं एक आना वर्ड नहीं समझते हो। देखो रुपीस होता है, रुपीस के नीचे क्या होता है? पैसा। पैसा के नीचे कौन होता है? आना। जैसा आज लोग, आज भी तो लोग होता है बारह आना, बारह आना नहीं सुने हो भाई, किसी कहावत में वर्ड आता है बारह आना, आठ आना, यस आठ आना भी चलता है। ये सब नहीं जानते हो तुम लोग, नहीं जानते हो तो जान लो, ये लो। अगला, अगला कौन सा है भाई? एडमिनिस्ट्रेशन बॉन्ड। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है एडॉप्शन, ये पाँच रुपया है, एडॉप्शन डीड है तो दस रुपया है, एफिडेविट है तो एक रुपया है, है ना। ये सब क्या है? स्टैम्प ड्यूटी का रेट। अच्छा ये इतना ही होगा, ये बहुत बड़ा शेड्यूल होगा, बहुत बड़ा शेड्यूल है, मैंने सिर्फ इतना दिखा दिया। अब मुझे लगता है शेड्यूल फर्स्ट तुम लोगों को समझ में आ गया। ये कौन सा शेड्यूल है? शेड्यूल फर्स्ट। तो तुमसे कोई पूछ ले रेट ऑफ स्टैम्प ड्यूटी कहाँ दिया हुआ है? शेड्यूल फर्स्ट, याद रहेगा। चलो जी, काफी चीज तुम समझते जा रहे हो, है ना। चलो भाई, हम लोग एक लाइन पढ़ते हैं हमेशा, every instrument is liable to stamp duty.